इंद्री के गाम नदी खालसा में स्वर्गिय चोधरी सूरत सिंग मंधान की पून्य तिती की उपलक्ष में थैली सीमिया से पेडित बच्चों के लिए विशाग रक्तदान शीविर लगाया गया इस शीविर में लगभग 200 लोगों ने रिजिस्ट्रेशन कराया और 170 लोगों ने स्वेच्छा से रक्तदान किया शीविर के आयोजग जोगेंदर मढधान संजीव मलिक व कपिल किशोर ने दी उन्होंने बताया कि हर तीन महीने बाद रक्तदान करने से शरीर में कोई कमजोरी नहीं आती है रक्तदान से जहाँ हम किसी जरूरतमन मरीज की जान बचाने में साञटा करते हैं वही नियमित रक्तदाता को भी कई बिमारियों से चुक्कारा मिलता है उन्होंने बताया कि जिस दिन हर व्यक्ति रक्तदान करने लगेगा उस दिन खून की कमी के कारण देश में एक भी जान नहीं जाएगी क्योंकि अधिकतर लोगों की जान समय पर रक्त ना मिलने के कारण ही होती है उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि हर व्यक्ति को साल में 3-4 बार रक्तदान अवश्य करना चाहिए रक्तदान ही महादान है इससे हम लोगों की जान बचा सकते हैं शीविर में सभी रक्तदाताओं को प्रशंसा पत्र देकर सम्मानित किया गया आज का ये बलेड डोनेशन कैम्प गाउन अंडी खालसा में स्वर्गे शरी सूरत सिंग्जी मढान की पुनेतिती के उपलक्ष में लगाया जा रहा है हमारा सभी भाईयों और भेनुस नुरोध है जिन की उमर 18 साल से जाला है सभी को साल में 3 या 4 बर बलेड अवश्य डोनेट करना चाहिए हमारा ये बलेड डोनेशन कैम्प स्पेशली थेलेसीमिया के बच्चों के लिए लगाया जाता है थेलेसीमिया के बारे में जैसा हम सभी को पता है ये वो बिमारी है जिसमें छोटे छोटे बच्चों का खून नहीं बनता इन बच्चों को हर 15-20 दिन बाद खून की अवशकता पढ़ती है और लगातार हम जैसे केमप लगाते हैं सिर्फ इसलिए लगाते है ताकि इन बच्चों को बलड की कमी ना हो कम से कम हमारे करनाल में तो इनको कमी ना हो और थेलेसीमिया के बारे में जैसा हमें पता है कि हमारी मेडिकल साइंस में कोई भी इसका इलाज अभी तक possible नहीं हो पाया है अगर कोई है तो बहुत ही मुश्किल और बहुत महंगा है इसके फायदा यह होते हैं कि इस पे आपका जो हर्ट है वो स्वस्त रहता है हमेशा जो क्या होता है कि चार महीने में दुबारा जो बलड होता है हमारे श्रीर का अपने आप बदल जाता है इसलिए हमेशा बलड को ऐसे ही वेश्ट करने से अच्छा है कि हम उसको दान करें ताकि वो लोगों के काम आ सके हम हार्ट डिजीज से भी बचे रहेंगे हमारा बीपी भी ठीक रहेगा और हमारा बाकी स्वास्थे वीस में ठीक रहेगा और जन कल्यान में भी हम अपना सायोग दे पाएं आज तारीक 11 अगस्त को हमारे पीता जी चोग रिसूर्सिंग की कुन्यती थी जो प्लक्स में रखदान से लगाय जिन किया गया यहां पर आए हुए सब डोनरों का स्वागत और धन्यवाद है आगे भी हम यह ब्लड काप लगाते रहे हैं आज का जो शीवरा है मारे ताओ जी सबर गया जो द्रिस्तूर्सिंग में डाण डिवाले के पुन्यती थीवर लगाय जा रहे हैं और सभी युवाव में और गामवासियों ने जो सा कुरा सभी बढ़ चड़कर बाग ले रहे हैं और यहां तीन में ने बाद बलड अवस्या दे देना चाहिए इसमें कोई कमजोर नहीं हाती और थाजिसी में से पीडिक जो बच्चे करनाडो सब्सक्राइब बचन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए